Hello students, how are you? I hope all are good. Welcome to the online class Maharaja Agrasen Public School. I hope आप अपनी स्टडी कंटिन्यू कर घर पर कर रहे होंगे बच्चों। बच्चों लास्ट वीडियो में मैंने आपको आर्टिकल कराए थे, आर्टिकल होते क्या हैं और आर्टिकल के काइंड कराए थे आपको और यूज़ ऑफ एन कराया था। आज मैं आपको यूज़ ऑफ ए स्टार्ट कराने जा रही हूँ। सारे बच्चे वीडियो को ध्यान से देखेंगे कि हम आर्टिकल में यूज़ ऑफ ए है जो हमारा, उसका यूज़ हम कहाँ कहाँ करते हैं। ओके बच्चों, तो we are going to start use of a. बच्चों मैंने आर्टिकल आपको बताए थे कौन कौन से होते हैं, ए और एन, और डेफिनेट में हमारा दा होता है, इनडेफिनेट में ए और एन होता है। ओके बच्चों, तो यूज़ ऑफ एन हमारा हो गया था, आज हमारा है यूज़ ऑफ ए। ठीक है बच्चों, यूज़ ऑफ ए, ए का यूज़ हम कहाँ करते हैं? बिफोर कंसोनेंट, कंसोनेंट से पहले हम ए का यूज़ करते हैं। कंसोनेंट तो पता होगा बच्चों कौन कौन से होते हैं और वोवल्स कौन कौन से होते हैं। मैंने आपको बताया था वोवल्स होते हैं हमारे ए ई आई ओ यू, ये हमारे वोवल्स हैं। इनके अलावा जो अल्फ़ाबेट बच जाते हैं वो हमारे कंसोनेंट होते हैं। तो इसमें बिफोर कंसोनेंट, कंसोनेंट से पहले ए का यूज़ होता है। फॉर एग्जाम्पल फेथफुल, फेथफुल में जो हमारा स्टार्टिंग का वर्ड है बच्चों एफ है, तो ये हमारा क्या हो गया, कंसोनेंट हो गया ना। तो इसमें हमारा किसका यूज़ होगा बच्चों, ए का। चेयर, चेयर जो है वो कंसोनेंट है, वोवल नहीं है। वोवल हमारे ए ई आई ओ यू है, तो इनमें से नहीं है, तो हम स्टार्टिंग का वर्ड देखते हैं हमारा क्या है, सी है, तो सी हमारा क्या है बच्चों, कंसोनेंट है, तो यहाँ हमारा क्या आएगा, ए। ओके बच्चों, ऐसे ही नेस्ट, नेस्ट में स्टार्टिंग का वर्ड देखेंगे हमारा कौन सा है, एन। एन हमारा क्या है, कंसोनेंट, तो हमारा यहाँ क्या आएगा, ए का यूज होगा। ओके बच्चों, तो कंसोनेंट से पहले ए का यूज होता है। हम स्टार्टिंग का वर्ड देखते हैं, अगर हमारा कंसोनेंट है तो वहाँ पर हम ए का यूज करेंगे। अब हमारा है Some word start with vowel but sound produce consonant such as. ठीक है, कुछ वर्ड ऐसे होते हैं बच्चों जो वोवल से तो स्टार्ट होते हैं बट उनकी जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो कंसोनेंट होती है, बट उनकी जो साउंड निकलती है वो कंसोनेंट की निकलती है। ऐसे ही मैंने बेटा आपको ए एन में कराया था, कुछ वर्ड तो कंसोनेंट से स्टार्ट होते हैं जब हम ए एन का यूज़ करते हैं, बट उनकी साउंड जो निकलती है वो वोवल्स की निकलती है, तो उसमें ए एन का यूज़ करते हैं। ऐसा ही इसमें है, जब हम ए का यूज़ करते हैं तो सम कुछ वर्ड तो ऐसे होते हैं जो वोवल्स से स्टार्ट होते हैं स्टार्टिंग के, बट उनकी जो साउंड प्रोड्यूस होती है, साउंड निकलती है, तो वो किसकी निकलती है? कंसोनेंट की। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है हमारा वन। वन में हमारा स्टार्टिंग का है बच्चों वर्ड ओ है, ओ हमारा वोवल है, तो आप बोलोगे मैडम ओ में तो ए एन आएगा। नो, हम लिखते हैं जैसे वन, वन हमने हिंदी में लिख के देखा तो हमारा वे आ रहा है, तो जो वे है वो हमारा क्या है? कंसोनेंट है। ठीक है बच्चों, ओ हमारा, ओ हमारा वैसे तो वोवल है, हम बोलेंगे ए एन आएगा, नो, पर ये वन बोला जा रहा है, वी से शुरू हो रहा है वन, तो ये हमारा क्या हो गया? कंसोनेंट। तो हमारा बेटा यहाँ पे क्या आएगा? ए। ओके बच्चों, ऐसे ही यूनिफॉर्म, तो यूनी, यूनिफॉर्म यू एन से स्टार्ट होने वाले जो भी वर्ड हैं उनमें ए का यूज होगा, जैसे यूनिफॉर्म, यूनियन, यूनिवर्सिटी, ये सब जो वर्ड हैं, तो बच्चों ये सब जो वर्ड हैं हमारे यूएन से शुरू हो रहे हैं, तो इनमें हमारा ए का यूज होगा। ठीक है, जो भी वर्ड यूएन से शुरू होते हैं स्टार्टिंग के, उनमें ए का यूज होगा। ओके बच्चों, जैसे यूनिवर्सिटी है, यूएन से शुरू हो रही है, उसमें भी ए का यूज होगा। ऐसे ही यूरोपियन, यूरोपियन, तो इसमें हमारा जो है वोवल है स्टार्टिंग का अक्षर, पर बोला जा रहा है यूरोपियन, जिसमें से यो की साउंड निकलती है, जिन वर्डों में से, अ, यो की साउंड निकलती है उनमें हम ए का यूज करते हैं। ठीक है बच्चों, जिनमें से यो की साउंड निकलेगी तो हम ए का यूज करेंगे। ठीक है बच्चों, अब मैंने आपको ए का यूज बता दिया है कि ए का यूज हम कंसोनेंट से पहले करते हैं। ठीक है, और कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसमें वोवल से तो स्टार्ट होते हैं बट उनमें कंसोनेंट की जो साउंड होती है वो निकलती है। ओके बच्चों, अब मैं आपको कुछ मिक्सअप एग्जाम्पल करा रही हूँ जिनको, जिनसे आपको आसानी से ए और एन का यूज़ समझ में आ जाए, कोई कंफ्यूजिंग हो तो वो आपकी क्लियर हो जाए, डाउट हो तो। ठीक है बच्चों, देखो यूजफुल थिंग, यूजफुल आ रहा है तो हमारा क्या आएगा यूजफुल में बच्चों? यू, यू की साउंड निकल रही है यूजफुल, तो हमारा क्या आएगा इसमें? ए। ओके बच्चों, एग, तो एग में हमारा क्या आता है? स्टार्टिंग का वर्ड हमारा बच्चों क्या है? वोवल्स है, तो एग में हमारा क्या आएगा? ए एन। ऐसे ही एनिमी, एनिमी, ई हमारा स्टार्टिंग का अक्षर वोवल है, तो स्टार्टिंग का अक्षर जहाँ पर वोवल होगा मैंने आपको बताया था, और साउंड भी एनिमी की निकल रही है, ई आ रहा है तो ए एन आएगा। Dog, D O G dog, starting का, अ, वर्ड हमारा क्या है? कंसोनेंट, तो हमारा यहाँ क्या होगा use? A. X ray, X ray, X ray हमने ऐसा लिखा है हिंदी में, तो हमारा जो ये स्टार्टिंग का वर्ड है ये तो कंसोनेंट है। आप बोलोगे मैडम ये आएगा, नहीं, हमने जब इसको एक्स रे बोला तो हम एक, ए की साउंड निकल रही है, तो इसमें बेटा ए एन आएगा। ओके बच्चों, ऐसे ही बी ए, तो इसमें क्या आएगा? बी ए कंसोनेंट है तो हमारा ए आएगा। S D O, S D O starting का अक्षर तो बेटा हमारा एस है, तो हम हिंदी में लिखते हैं S D O, S D O है, ठीक है। तो स्टार्टिंग का अक्षर हमारा क्या आ रहा है? बोलने में हमारा क्या, क्या साउंड निकल रही है? एस, ए की साउंड निकल रही है, तो हमारा यहाँ क्या आएगा? वोवल की साउंड निकल रही है तो A N. She is dash European, यो, यो की साउंड निकल रही है तो क्या आएगा बच्चों? मैंने आपको ऊपर भी बताया था यूरोपियन आ जाए तो यो की साउंड निकले तो उसमें क्या आएगा? ए। ठीक है बच्चों, mister Rohan is dash M B B S, M B B S, M A, ठीक है बेटा, तो एम बी एस स्टार्टिंग का हमारा ये है बेटा, निकल रही हमारी साउंड क्या है? M B S, M B B S, तो ए की साउंड निकल रही है तो हमारे यहाँ क्या आएगा बच्चों? A N. Delhi is dash big city, तो कंसोनेंट है हमारा, तो क्या आएगा? ए।
ओके बच्चों, आई होप आपको यूज़ ऑफ ए जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा, और जो लास्ट वीडियो में मैंने ए एन का यूज़ कराया था वो भी समझ में आ गया होगा बच्चों। अदरवाइज फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर या मेरे पर्सनल नंबर पर कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। ओके बच्चों, bye, have a nice day.